तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो से स्टार्ट हो रहा है टेंथ क्लास का non Hindi. जी हाँ, ये non Hindi उर्दू वाले स्टूडेंट के लिए है। जरा मेरी बात को स्टार्टिंग में दो मिनट ध्यान से सुन लीजिए ताकि आप लोग के माइंड में एक परसेंट भी कंफ्यूजन ना रहे, सारा कंफ्यूजन हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाए। देखिए, सबसे पहले तो टेंथ क्लास में वो स्टूडेंट जो उर्दू सब्जेक्ट को लिए रहते हैं, यानी कि उर्दू वाले जो स्टूडेंट होते हैं उनका हिंदी अलग होता है। मतलब वो वो वाले हिंदी को नहीं पढ़ सकते हैं जो संस्कृत वाले स्टूडेंट पढ़ते हैं। मतलब कि ये कि संस्कृत वाले स्टूडेंट का हिंदी अलग होता है और उर्दू वाले स्टूडेंट का हिंदी अलग होता है। एन एल एच और एस एल आप लोग हिंदी सुने होंगे ना, वही वाली बात है। देखिए, जो टेंथ क्लास में स्टूडेंट उर्दू सब्जेक्ट को लिए रहते हैं, यानी कि उर्दू वाले जो स्टूडेंट होते हैं उनके हिंदी को कहते हैं हम लोग अहिंदी या फिर non Hindi या फिर किसलय हिंदी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि उर्दू वाले स्टूडेंट जिस हिंदी की किताब को टेंथ क्लास में पढ़ते हैं उसका नाम है किसलय, इसीलिए नॉर्मली किसलय हिंदी भी कहते हैं। ठीक है, अब बातें हैं संस्कृत वाले स्टूडेंट के ऊपर। वे वो विद्यार्थी जो टेंथ क्लास में संस्कृत सब्जेक्ट को लिए रहते हैं, यानी कि जो संस्कृत वाले स्टूडेंट होते हैं उनके हिंदी को नॉर्मली हम लोग हिंदी कहते हैं या फिर गोधूली हिंदी कहते हैं। क्यों? क्योंकि उनको जो टेंथ क्लास में हिंदी का बुक पढ़ना रहता है उसका नाम है गोधूली, इसीलिए गोधूली कहते हैं। तो भले ही आज के इस वीडियो से मैं टेंथ क्लास का non Hindi स्टार्ट कर चुकी हूँ, लेकिन जितने भी विद्यार्थी हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, ख़ास तौर से मैं संस्कृत वाले विद्यार्थियों को बताना चाहती हूँ कि आप सभी विद्यार्थियों का भी बहुत जल्द हिंदी स्टार्ट होने वाला है। जितने भी संस्कृत वाले स्टूडेंट हैं आप लोगों का भी हिंदी यानी कि टेंथ क्लास का हिंदी स्टार्ट होने वाला है। बस आप लोग थोड़ा सा वेट कर लें, सब्र रखिए, बहुत जल्द टोटल मतलब ऑल सब्जेक्ट टेंथ क्लास का टोटल सब्जेक्ट आप लोग का कंप्लीट कराया जाएगा। टेंथ क्लास का तो उर्दू में लेकर चल ही रही हूँ, जितने भी उर्दू वाले स्टूडेंट हैं वो उर्दू की पढ़ाई कर रहे हैं। फोर फाइव चैप्टर मैं पढ़ा चुकी हूँ ऑलरेडी टेंथ क्लास के उर्दू में, और ये आज से मैं टेंथ क्लास का non Hindi स्टार्ट कर दी और बहुत जल्द टेंथ क्लास का हिंदी भी स्टार्ट होगा संस्कृत वाले स्टूडेंट का। तो बस आप लोग थोड़ा सा वेट कर लें और वीडियो को शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके। आप अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास दबा कर शेयर कर दें ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि टेंथ क्लास का non Hindi स्टार्ट हो चुका है, उर्दू भी स्टार्ट हो चुका है और उसके साथ साथ बहुत जल्द टेंथ क्लास का हिंदी भी स्टार्ट होगा, मैथमेटिक्स भी पढ़ाया जा रहा है, साइंस भी बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है, ऑल सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी और यहाँ तक कि ट्वेल्थ क्लास की भी तैयारी करवाई जा रही है। उर्दू भी स्टार्ट कर चुकी हूँ और हिंदी भी, तो चैप्टर नंबर टेन और इलेवन चल रहा है। ठीक है, तो आप लोग के आसपास जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास वाले विद्यार्थी हैं सभी के पास आप इस वीडियो को शेयर कर दें, इस चैनल को शेयर कर दें ताकि वो सभी विद्यार्थी इस चैनल के साथ जुड़कर अपनी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर सके और अपना result top of the best ला सके, क्योंकि हम लोग दिलासा नहीं रिजल्ट देते हैं स्टूडेंट को। ठीक है, तो जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कर दे, सभी स्टूडेंट को बता दे कि स्टार्ट हो चुका है आप लोगों की पढ़ाई, जुड़ जाए पूरे उत्साह के साथ और अपनी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करें। ठीक है, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट स्टार्टिंग में ही लाइक कर दें और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। So without any delay let's go to start. देखिए, टेंथ क्लास का जो ये non Hindi है, अब इसको मैं नॉर्मली non Hindi ही कहूँगी, ठीक है, क्योंकि ये उर्दू वाले स्टूडेंट का हिंदी है ना, तो नॉर्मली मैं non Hindi कहूँगी, ठीक है। तो टेंथ क्लास का जो non Hindi का बुक है किसलय हिंदी, उसका फर्स्ट चैप्टर है Tu zinda Hai To। फर्स्ट चैप्टर का नाम क्या है? Tu zinda Hai To। ये जो चैप्टर है इसके रचनाकार जो हैं, रचनाकार किसे कहते हैं? जिसके द्वारा जो इंसान रचना करता है यानी कि लिखता है उसको कहते हैं रचनाकार। यानी कि ये जो चैप्टर है ये किसके द्वारा रचित है, किसके द्वारा लिखा गया है, वो है शंकर शैलेंद्र। यानी कि इस चैप्टर के रचनाकार हो गए शंकर शैलेंद्र। रचनाकार बोलिए या फिर लेखक बोलिए, बात एक ही है। इस चैप्टर के लेखक कौन है? शंकर शैलेंद्र, या फिर आप बोल सकते हैं कवि इनको, क्योंकि ये एक चैप्टर कविता है और कविता जो इंसान लिखता है उसको हम लोग कवि कहते हैं, तो हम शंकर शैलेंद्र को कवि भी बोल सकते हैं। तो क्वेश्चन किसी भी तरह से घुमा फिरा कर पूछे, आप लोगों को एकदम सही आंसर टिक करना है। अगर क्वेश्चन पूछे कि Tu zinda Hai To कविता के रचनाकार कौन है, तो टिक कर देना है शंकर शैलेंद्र। या फिर क्वेश्चन पूछे कि तू तू zinda hai to कविता के लेखक कौन है, तो भी शंकर शैलेंद्र। कवि कौन है, तो भी शंकर शैलेंद्र। ठीक है, यहाँ तक I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये जो चैप्टर है ना Tu zinda Hai To, इस चैप्टर के ज़रिए इंसान को मोटिवेट करने की कोशिश की गई है। ये चैप्टर, ये कविता इंसान को प्रेरणा देता है किस चीज़ की, कि वो अपने पास्ट लाइफ, अपने अतीत की, जो उसका वक्त गुजर चुका है, उसके गुजरे हुए वक्त में जो भी हुआ, जो भी घटनाएं घटी, उसका किसी ने दिल तोड़ दिया, उसका किसी ने भरोसा तोड़ दिया, किसी को उसने कुछ कह दिया या फिर किसी ने उसको कुछ कह दिया, जो भी हुआ, अपने पास्ट लाइफ को भुलाकर अपने आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोचे, अपने फ्यूचर के बारे में सोचे, अपने आने वाली जीत के बारे में सोचे। ये कविता हमें यही प्रेरणा देती है कि हमें अपने अतीत के दुखमयी पलों को भुला देना चाहिए और अपने आने वाले भविष्य के बारे में सोचना चाहिए। हम अपने आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोचें, हम अपने आने वाली जो ज़िंदगी की जीत है उस पर यकीन करें और उस जीत को पाने के लिए हम मेहनत करें। ये चैप्टर हमें यही सिखाता है। चलिए अब स्टार्टिंग से इस कविता के प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ मैं आप लोग को बताती हूँ। देखिए ये रहा आप लोगों का किसलय का बुक और टाइटल दे दिया गया है Tu zinda Hai To। और ये जो कविता है गहरे जीवन राग और उत्साह को प्रकट करता है, गहरे जीवन के राग और उत्साह को प्रकट करता है ये चैप्टर। आप अपने जीवन से कितना मोटिवेट हैं, कितना आप एक्साइटेड हैं अपने जीवन को लेकर, उसी से संबंधित है ये चैप्टर। और इस जीवन राग में अतीत के दुखमयी पलों को भुलाकर आशा और जीत की नई दुनिया का स्वागत करने की प्रेरणा है। ये जो कविता है इसमें क्या है, अतीत के यानी कि पास्ट, गुजरे हुए वक्त के दुखमयी पलों को भुलाकर आशा और जीत की नई दुनिया का स्वागत करने की प्रेरणा है। यानी कि जो आने वाली ज़िंदगी है उसका स्वागत करो ना, जो बीत गया वो बीत गया। बहुत सारे लोगों को मैं देखी हूँ, वो सोचते रहते हैं कि मेरे साथ ऐसा हुआ था, उसने मुझे ऐसे बोल दिया तो मुझे ऐसे बोलना चाहिए। पास्ट लाइफ में को वो सोचते रहते हैं, गुजरे हुए वक्त के बारे में सोचते रहते हैं कि इस, उसने उसे मुझे ऐसे क्यों बोला, मुझे उसको उस वक्त इसे ऐसे बोलना चाहिए था, उसने मेरा दिल तोड़ दिया ये बोलकर, उसने मुझे मतलब थप्पड़ लगा दिया, उसने मुझे मार दिया, ऐसे कैसे हो सकता है, मुझे भी मारना चाहिए या फिर मुझे ऐसे बातें करनी चाहिए। गुजरे हुए वक्त के बारे में सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं। तो ये जो कविता है ना, इसी बात का आपको मोटिवेशन देता है, प्रेरित करता है आप सभी लोगों को कि आप अपनी अतीत की दुखमयी पलों को भुला जाएं और आने वाली ज़िंदगी का स्वागत करें। आप अपने आने वाली ज़िंदगी की जीत पर आप लोग यकीन करें, ठीक है। तो इस तरह की जो है ना मोटिवेशन इस कविता में है। चलिए मैं स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को बता देती हूँ पढ़कर। लिखा गया है कि Tu zinda Hai To zindagi Ki jeet में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। बोला जा रहा है कि अगर तू ज़िंदा है ना तो अपनी ज़िंदगी की जीत में यकीन कर। अगर तू ज़िंदा है तो यकीन कर कि तुझे अपनी ज़िंदगी में जीत ज़रूर मिलेगी। अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर, यानी कि अगर तुझे कहीं पर भी स्वर्ग दिखाई देता है, कहीं पर भी तुझे खुशी दिखाई देती है, तो उस खुशी को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले। बहुत सारे लोगों को मैं देखी हूँ कि दूसरे लोगों की खुशी उनसे बर्दाश्त नहीं होती है, दूसरे लोगों की खुशी देखकर वो दुखी महसूस करते हैं अपने आप को। वो ऐसे मतलब इतना खुश क्यों है, वो इतना हंस क्यों रही है, बहुत ज़्यादा खुश लग रही है या फिर बहुत ज़्यादा खुश लग रहा है। बहुत सारे लोग सोचते हैं क्या बात है, खुश है, मतलब दूसरे की खुशी उनसे बर्दाश्त नहीं होती है, ईर्ष्या करते हैं। और इसी तरह के लोग जो है ना कभी ज़िंदगी में सक्सेस नहीं होते हैं। तो याद रखिएगा, कहीं पर भी आप लोग को खुशी दिखाई देना तो उस खुशी में आप लोग खुश हो जाए, यही सबसे बड़ी खुशी है आपकी ज़िंदगी की, ठीक है। कहीं पर भी है स्वर्ग, कहीं पर भी आप लोग को खुशी दिखाई देती है, स्वर्ग दिखाई देती है, तो आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेना। अगर कहीं आपके परिवार वाले ही खुश हैं, मतलब आपके अपने लोग जिससे आपकी मतलब दुश्मनी है थोड़ी बहुत, जिससे आप बात नहीं करते, वो भी खुश है ना, तो उनकी खुशी में भी आप शरीक हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरे से अच्छे से कोई बात नहीं कर रहा है, सब लोग अपने में है। बहुत सारे लोग इस तरह सोचते हैं कि सभी आप लोग अपने में बात कीजिए, अपने में सोचिए, अपने में खुश रहिए, हमको तो कोई पूछ ही नहीं रहा है। इस तरह कभी नहीं होना चाहिए, रूठने रूठाने वाली बात नहीं होनी चाहिए। आप, आप हंसते हुए देख रहे हैं किसी दूसरे इंसान को तो आप भी उसमें जाकर शामिल हो जाइए, आप भी हंसिए, क्या दिक्कत है, ठीक है। ये गम के और चार दिन, ये सितम के और चार दिन, ये दिन भी जाएंगे गुजर, गुजर गए हज़ार दिन। बोला जा रहा है कि ये जो गम, ये जो तकलीफ़ है, ये चार दिन के लिए आती है, हमेशा के लिए थोड़ा ना आती है। दो चार दिन के लिए ये जो सितम है, गम है, ये आता है, ये परेशानियाँ हमारी ज़िंदगी में आती है और ये भी दिन गुजर जाएंगे। अगर आप इन परेशानियों से लड़ लेते हैं, इसका सामना कर लेते हैं, इन परेशानियों से डट कर लड़ कर आप हरा देते हैं, तो फिर ये जो गम है, ये जो परेशानियाँ हैं, ऐसे गुजरेंगी ना जैसे कि लगेगा कि हज़ार दिन गुजर गए, इन परेशानियों को आए हुए हज़ार दिन हो गए। ऐसे मतलब ये गम चार दिन के लिए आया है। आप लोगों की ज़िंदगी में परेशानियां हमेशा के लिए नहीं आती है, चार दिन के लिए आती है, तो आप उसे फेस करें, उससे लड़ें, फिर आपकी ये जो तकलीफ़ है, ये जो परेशानियां हैं, ऐसे गुजरेंगी ना, और ये दिन भी ऐसे गुजरेंगे जैसे कि गुजरे हुए हज़ार दिन हो गए हो। कभी तो होगी इस चमन पे बहार की नज़र, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर, Tu zinda Hai To zindagi Ki jeet में यकीन कर। बोला जा रहा है कि अगर कहीं पर भी है स्वर्ग, कभी तो होगी इस चमन पे बहार की नज़र, यानी कि कभी तो खुदा का तुझ पर नज़र पड़ेगा। अपनी ज़िंदगी में कोशिश करते रहो, कोशिश करते रहो, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। प्रयास करते रहो, अपने लक्ष्य की जो भी आपका लक्ष्य है उसको सेलेक्ट कर लो और उसको पाने के लिए आप बार बार कोशिश करो, हज़ार बार कोशिश करो, लाख बार कोशिश करो, कोशिश करते रहो, कभी ना कभी तो इस चमन पे बाहर की नज़र पड़ेगी, यानी कि कभी ना कभी तुझ पर खुदा का नज़र पड़ेगा, ईश्वर का नज़र पड़ेगा और उस दिन तुझे सक्सेस ज़रूर मिलेगी। अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। अगर तुझे कहीं पर भी खुशी दिखाई देती है तो उसको अपनी ज़िंदगी में उतार ला, अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले। Tu zinda Hai To अपनी ज़िंदगी की जीत में यकीन कर कि तुझे एक ना एक दिन जीत ज़रूर मिलेगी। तू अपने ज़िंदगी में एक ना एक दिन अपने लक्ष्य को ज़रूर पाएगा। सुबह और शाम के रंगे हुए गगन को चूम कर तो सुन ज़मीं गा रही है कब से झूम झूम कर। बोला जा रहा है कि जिस तरह सुबह और शाम के वक्त आसमान का जो रंग है वो बदल जाता है, उसी तरह आप लोगों की ज़िंदगी में भी, हम लोगों की ज़िंदगी में भी परेशानियाँ रंग बदल बदल के आएंगी। और तू सुन जमी गा रही है कब से झूम झूम कर, ज़मीन भी कब से गा रही है झूम झूम कर कि परेशानियां रंग बदल बदल के आएंगी, आपके ज़िंदगी में परेशानियां आएंगी। तो क्या आप उन परेशानियों को, उन तकलीफ़ों को देखकर डर कर पीछे हट जाएंगे? जी नहीं, उन परेशानियों से लड़िए, ये सोचकर कि ये परेशानियाँ चार पाँच दिन के लिए तो आई हैं, हमेशा के लिए तो नहीं आई हैं। और फिर इन परेशानियों से लड़ लेने के बाद तो हमें खुशी ही मिलेगी। और देखिए जितनी बड़ी परेशानी आपकी ज़िंदगी में आती है ना, समझिए कि उससे भी बड़ी आप लोगों को अचीवमेंट मिलने वाली होगी, यानी कि उससे भी बड़ी आप लोगों को सफल-, सफलता मिलेगी, उससे भी बड़ी खुशी आप लोगों को मिलेगी। तो कभी भी आप लोगों की ज़िंदगी में परेशानी आए तो ये सोचकर उससे लड़िए कि इसके बाद हमें सफलता ही, इसके बाद हमें खुशी ही मिलेगी। परेशानी के बाद इंसान को खुशी मिलती है, अचीवमेंट ही मिलती है। अभी आप लोग मेहनत कर रहे हैं, अभी आप लोग की ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानियां आएंगी। टेंथ क्लास का आप लोगों का एग्ज़ाम है ना, एग्ज़ाम से पहले ढेर सारी रुकावटों का सामना करना पड़ेगा आपको, ज़िंदगी में बहुत सारी तकलीफ़ें आएंगी, लेकिन इन्हीं तकलीफ़ों को अगर आप झेल लेते हैं, परेशानियों से लड़ लेते हैं, तो जब आप लोग का टेंथ क्लास का एग्ज़ाम हो जाएगा ना, और जब आप लोग का रिज़ल्ट आएगा, तो इन परेशानियों के झेलने की वजह से जो आपको खुशी मिलेगी ना, इन परेशानियों से कई गुना बड़ा होगी। सोचिए जब आप लोग का result top of the best आएगा तो वो खुशी, वो सफलता जो है ना, आपकी सभी तकलीफ़ों को ढक देगी। ठीक है, तो हर परेशानी के बाद क्या होता है? अचीवमेंट, सक्सेस, खुशी मिलती है। ठीक है, तू आ मेरा सिंगार कर, तू आ मुझे हसीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। बोला जा रहा है कि तू आ और अपने ज़िंदगी का श्रृंगार कर, अपने ज़िंदगी को हसीन कर, अपने ज़िंदगी को संभाल कि तू अपनी ज़िंदगी को कैसे जिएगा। अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। अगर तुझे कहीं पर भी खुशी दिखाई देती है तो अपनी ज़िंदगी में उतार ला, अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले। हज़ार भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, मगर तुझे न छल सकी चली गई वो हार कर। बोला जा रहा है कि हज़ार भेष धर के आई मौत तेरे द्वार पर, मगर तुझे छल न सकी और चली गई वो हार कर। नई सुबह के संग सदा तुझे मिली नई उम्र, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। नई सुबह के संग, यानी कि नई सुबह के साथ साथ तुझे एक नई उम्र मिलती है, तो एक नए जज्बे, एक नए जोश, एक नए जुनून के साथ भी तू नई सुबह की शुरुआत करो, सोचो कि आज मुझे नया करना है, कुछ अलग करना है। इस तरह जब सुबह हो तो आप कुछ नया सोचें कि आज तो मुझे इतना पढ़ लेना है, इतना मुझे कंप्लीट कर लेना है। नई सुबह के साथ नई उम्र मिलती है, ठीक है। तो इसीलिए आप अपनी ज़िंदगी को सुधारें, अपने अपने ज़िंदगी में छोटे छोटे एम बनाएं कि आज मुझे इतना पढ़ लेना है। जब छोटे छोटे लक्ष्य को आप लोग सफल करना, छोटे छोटे लक्ष्य को प्राप्त करना आप लोग सीख जाएंगे ना, तो जब बड़ा लक्ष्य आप लोगों के सामने होगा ना, तो उसको भी प्राप्त करने में आपको एक परसेंट भी हिचकिचाहट नहीं होगी, एक परसेंट भी तकलीफ़ नहीं होगी, बड़े लक्ष्य को भी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, नई सुबह के संग, ये तो मैं आप लोगों को पढ़कर बता ही दी। हमें कारवां को मंजिलों का इंतज़ार है, ये आंधियों ये बिजलियों की पीठ पर सवार है, तू आ कदम मिला के चल, चलेंगे एक साथ हम, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। बोला जा रहा है कि हमारे कारवां को, हमारे आसपास के जितने भी लोग हैं ना, उनको हमारी मंजिलों का इंतज़ार है। हमारे आस पड़ोस के जितने भी लोग हैं, समाज के लोग, वो हमारी ताक में हैं कि हमें कब मंजिल मिलेगा। देखते हैं कि इसका टेंथ क्लास का रिज़ल्ट क्या आता है। सभी लोग बहुत ज़्यादा इस तरह सोचते हैं, बहुत सारे आपके आस पड़ोस के लोग ये नहीं सोचिए कि हम पर कोई नहीं ध्यान दे रहा है, बिल्कुल आप पर सभी लोग ध्यान दे रहे हैं। आपके जितने भी आस पड़ोस के लोग हैं, समाज के लोग हैं ना, उन पर, उनका आप पर ही ध्यान है कि बहुत ज़्यादा ये बात करता है ना, बहुत ज़्यादा उड़ रहा है, देखते हैं इसका बोर्ड एग्ज़ाम होता है तो इसका रिज़ल्ट क्या आता है। तो सभी लोग आप ही के ताक में लगे हुए हैं कि आपको मंजिल देखते हैं मिलती है या नहीं। तो आप लोग भी खामोशी से इतना मेहनत कर दीजिए कि आप लोग की कामयाबी शोर मचा दे, चारों तरफ एकदम ढिढोरा पीट जाए कि वाह टॉप ऑफ the best आ गया, इसका तो टॉप ऑफ the best, क्या बात है। सभी लोगों को ये पता चल जाए कि टॉप ऑफ the best ला दिया। तो सभी लोग ये ध्यान में रखिएगा कि आपके आसपास जितने भी लोग हैं सभी आप ही की ताक में लगे हुए हैं कि आपका रिजल्ट क्या आता है। तो मेहनत खामोशी से कीजिए। ये आंधियाँ ये बिजलियों की पीठ पर सवार है। ये जो आंधियाँ ये बिजलियाँ है ना, मतलब आंधी और बिजलियों के रूप में जो परेशानियाँ हैं आपकी पीठ पर सवार है। तू आ कदम मिला के चल, चलेंगे एक साथ हम। तू आ और ज़िंदगी की परेशानियों से कदम से कदम मिला के चल, देखना एक दिन ये परेशानियाँ खुद अपना कदम पीछे कर लेंगी। सोचो कि चलो ये पर, परेशानियां देखते हैं कितने दिन तक रहती है, लड़ेंगे, कितना भी आ जाए परेशानियां लड़ेंगे, देखते हैं कितना दिन ये रहती है। एक ना एक दिन वो परेशानी जो है ना खुद अपना कदम पीछे कर लेगी। अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। ज़मीन के पेट में पली अगन, पले हैं जलजले, टिके न टिक सकेंगे भूख रोक के स्वराज ये, मुसीबतों के सर कुचल चलेंगे एक साथ हम, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। तो ज़िंदा है तो ज़िंदगी की जीत में यकीन कर। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ज़मीन के पेट में पली अगन, यानी कि ज़मीन पर ही ज्वालामुखी फटता है, ज़मीन पर ही जलजले आते हैं, आंधी तूफान, यानी कि जो ज़मीन है धरती, ये हमें दुख भी देती है सुख भी देती है। इसी ज़मीन पर उगे फल सब्जियों को खाकर हम लोग ज़िंदा रहते हैं।
पानी पीकर हम लोग ज़िंदा रहते हैं। सोचिए ज़मीन पर पानी रहे तो हम लोग पियेंगे नहीं और उसके बाद से हम लोग मर सकते हैं। तो ये जो ज़मीन है हमें दुख भी देती है, सुख भी देती है। बिल्कुल उसी तरह ऊपर वाला जो है ना खुदा, वो हमें सुख के साथ साथ दुख भी देता है, दुख के साथ साथ सुख भी देता है, इसलिए ताकि हम सुख के महत्व को समझ सकें। अगर हर इंसान के पास सुख ही सुख हो, वो खुशी रहे, तो फिर वो सुख का महत्व ही भूल जाएगा ना। इसीलिए ऊपर वाला सुख के साथ दुख देता है ताकि दुख और तकलीफ़ को झेल लेने के बाद जब हमें सुख मिले ना, तो सुख का महत्व समझ में आए कि वाह, सुख का महत्व क्या होता है। ठीक है, टिके ना टिक सकेंगे भूख रोके स्वराज ये, मुसीबतों के सर कुचल चलेंगे एक साथ। बोला जा रहा है कि मुसीबतें कितने भी ज़्यादा आप लोग की ज़िंदगी ज़िंदगी में क्यों ना आ जाए, उन मुसीबतों का सर कुचल कर उस पर अप, उस पर अपने जीत का परचम लहराइए एक साथ। मतलब जितने भी मुसीबतें हैं एक साथ हम उसका सामना करेंगे और उन, उन मुसीबतों का सर कुचलते हम आगे बढ़ते रहेंगे। बुरी है आग पेट की, बुरे है दिल के दाग ये, न दब सकेंगे एक दिन बनेंगे इनकलाब ये। वाह वाह, क्या बात लिखा गया है। बुरी है आग पेट की, ये जो पेट की आग होती है ना और ये दिल के दाग, ये बहुत ज़्यादा बुरे होते हैं। इसी वजह से इंसान सक्सेस होता है। बिहार के अक्सर लोगों को आप लोग देखे होंगे, धोखा मिलने के बाद ही आईएएस ऑफिसर बनते हैं। <laughs> दिल के दाग, जो धोखा मिला रहता है ना, और ये जो पेट का आग होता है, यही इंसान को प्रेरित करता है, मोटिवेट करता है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अग्रसर होने में। ठीक है, न दब सकेंगे एक दिन बनेंगे इनकलाब है। यही जो पेट की आग होता है और दिल का दाग, यही एक दिन इनकलाब बनता है और इसी की वजह से इंसान सक्सेस होता है, सफल होता है। गिरेंगे जुल्म के महल, बनेंगे फिर नवीन घर। एक ना एक दिन ये जुल्म के महल गिरेंगे, एक ना एक दिन तकलीफ़ों और परेशानियों पर हमारा जीत का परचम लहरेगा और वो जुल्म के महल महल जो है ना गिर जाएंगे और एक नवीन घर बनेगा जिसमें सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ, हमारी सक्सेस ही दिखाई देगी। अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला ज़मीन पर। अगर कहीं भी तुझे खुशी दिखाई देती है तो उस खुशी को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ले, अपनी ज़िंदगी में उतार ला। तो ज़िंदा है तो अपनी ज़िंदगी की जीत में यकीन कर, अपनी ज़िंदगी पर यकीन कर कि तुझे एक ना एक दिन ज़रूर जीत मिलेगी, क्योंकि तू ज़िंदा है, इसीलिए तुझे ज़रूर जीत मिलेगी। ज़िंदा किस लिए है? जीत पाने के लिए। इसीलिए तू अपनी ज़िंदगी पर यकीन कर, अपनी ज़िंदगी की जीत पर यकीन कर। तो यहाँ पर फाइनली हो जाता है आप लोगों का ये कविता कंप्लीट। I hope आप लोगों को पूरा समझ में आ गया होगा। और देखिए, चैप्टर के जो राइटर हैं रचनाकार शंकर शैलेंद्र, बहुत बड़ी खुशी की बात है कि राइटर के बारे में आप लोगों को नहीं पढ़ना है, क्योंकि टेंथ क्लास के उर्दू में तो आप लोग जानते ही होंगे। चैप्टर भी पढ़ो और चैप्टर के जो राइटर हैं उनके बारे में भी याद रखो कि उनकी पैदाइश कहाँ हुई, उनकी मृत्यु कहाँ हुई, कब हुई, कि उन्होंने कितनी किताबें लिखी, ये सारा याद रखना पड़ता है टेंथ क्लास के उर्दू में। लेकिन देखिए हिंदी में तो एकदम आसान है, सिर्फ सिर्फ आप लोग चैप्टर पढ़िए, बस और कुछ नहीं, राइटर के बारे में कुछ नहीं पढ़ना रहता है, बस नाम याद रखना है कि हाँ चैप्टर के राइटर का नाम ये है, बस और कुछ नहीं। तो आई होप आप लोग को पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, और वीडियो को लाइक कर दे फटाफट, अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। उसके साथ साथ क्या आप लोग इस वीडियो को अपने पास ही रखेंगे, दूसरों के पास भी शेयर करें। अभी तक शेयर नहीं की है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर ले। उससे होगा ये कि मेरे रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।